आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दिया गया है। बोला गया है कि ये फिगर जो शो कर रहा है वो top view of conducting rod A B A B show कर रहा है, ठीक है, जो semicircle के फॉर्म में बेंड किया गया है, जिसकी रेडियस हमारे पास आर दी गई है, ठीक है, और ये करंट कितना कैरी करता है, आई करता है, और इसे स्मूथ हॉरिजॉन्टल टेबल पे प्लेस्ड किया गया है, जहाँ पे uniform magnetic field B perpendicular to its plane, जिस तरह से मैं डायग्राम में दिखाया गया वैसा सो यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। तो रो, बोला रोड को इनिशियली क्या करते हैं, रेस्ट पोजीशन में हम लोग हेल्ड करते हैं बाय टू लाइट स्ट्रिंग्स। दो लाइट स्ट्रिंग देखो, एक ये है और एक ये है, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि टेंशन कितना होगा इस स्ट्रिंग में, ठीक है। तो देखिए जो लाइट स्ट्रिंग है वो ये है, ध्यान दीजिएगा, एक लाइट स्ट्रिंग ये है और एक ये लाइट स्ट्रिंग ये है। तो सपोज करो टेंशन इन दोनों में जो लग रहा है, यहाँ भी टेंशन टी लग रहा है और यहाँ भी टेंशन कितना लग रहा है, टी लग रहा है। बात क्लियर है। करंट यहाँ पे किस डायरेक्शन में जा रही है, इस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है। करंट यहाँ पे इस डायरेक्शन में जा रही है। तो एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दो, हमारे पास जो इस लूप का इफेक्टिव लेंथ होगा वो कौन सा लेंथ होगा, तो इफेक्टिव लेंथ तो हमारे पास इस लूप का यही होगा ना, ठीक है। इस लूप का इफेक्टिव लेंथ, क्योंकि B cross L cross B लेना होता है, ठीक है, तो perpendicular डायरेक्शन में लेना पड़ता है। तो ये डायरेक्शन चेंज होगी, तो जितना देखो अगर हम हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वाला लेंथ लेंगे तो ये यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के लेंथ इधर के लिए ये हो जाएगी और इधर के लिए ये हो जाएगी, ठीक है। तो जो फोर्स लिखते हैं सपोज करो, वो क्या लिखते हैं, फोर्स लिखते हैं हम I L cross B, L cross B, ठीक है। तो जब इसके वाले इस पे फोर्स सपोज करो इस डायरेक्शन में लगेगा, ठीक है, इस पे सपोज करते हैं कि फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगा, इस पे फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा और यहाँ पे ये इसकी लेंथ, इस डायरेक्शन की लेंथ आर है, तो इसकी भी लेंथ यहाँ पे आर हो जाएगी और इसमें फोर्स एफ लगेगा और इधर वाले में करंट इधर जाएगा तो लेंथ इस डायरेक्शन की लेनी पड़ेगी, तो इसमें फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा और माइनस एफ लगेगा, तो ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वाला एक दूसरे को जीरो कर देगा। तो जो इफेक्टिव लेंथ आएगा इस वायर का टू आर आएगा, जो हमारे काम का होगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि इफेक्टिव लेंथ ऑफ वायर जो आएगी वो कितनी आ जाएगी हमारे पास, टू आर आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि radius R है तो ये तो डायमीटर के इक्वल हो जाएगा, that is equals to two R. बात क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। तो ये करंट इस डायरेक्शन में जा रहा तो हमें जो एल की लेंथ लेनी होगी वो लेनी होगी इस डायरेक्शन में, तो एल वेक्टर हमें क्या लेना पड़ेगा, टू आर, और ये एक्स एक्सिस में मतलब आई लेना पड़ेगा। आई क्या दिखा रहा है, एक्स एक्सिस में दिखा रहा है, ठीक है। और ये करंट कितना कैरी कर रहा है, करंट की कैरी कर रहा है आई, इतनी बातें क्लियर है हमारे पास, ठीक है। अब हमें पता है कि जो फोर्स लगता है इस एक करंट कैरिंग वायर को जब मैग्नेटिक फील्ड में प्रोड्यूस रखते हैं तो फोर्स कितना लगता है, फोर्स ऑन द वायर वो कितना लगता है, ये हमें पता है कि ये लगता है F equals to I L cross B लगता है, ठीक है। ये बातें हमें पता होनी चाहिए। तो अब यहाँ पे देखो बी की जो वैल्यू हम लिखेंगे, यहाँ मैग्नीट्यूड मैग्नेटिक फील्ड का बी दिया गया है, तो जो यहाँ पे वी वेक्टर लिखेंगे वो क्या लिखेंगे, अगर ये एक्स है ये वाई है, तो यहाँ पे ये वाई लाइन और एक ये वाई लाइन आएगी, ठीक है। तो ये क्या लिखेंगे, माइनस जेड, ये प्लस जेड। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान आपको पता होना चाहिए कि एक्स एक्सिस को हम आई लिखते हैं, वाई एक्सिस को जे लिखते हैं और जेड एक्सिस को हम क्या लिखते हैं, के वेक्टर लिखते हैं। तो ये माइनस जेड की डायरेक्शन में है तो माइनस के लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू हम यहाँ पे लिखेंगे वो क्या लिखेंगे, ध्यान दीजिए यहाँ थोड़ा सा। तो जो मैग्नेटिक फील्ड हम लिखेंगे that is equals to B और माइनस के लिखेंगे इस तरीके का, ठीक है। तो इतनी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए, दिस इज माइनस के। अब यहाँ ध्यान दो कि आई तो कोई डायरेक्शन नहीं होता आई का, मतलब ये स्केलर वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती है, तो ये हो जाएगा टू आर और ये हो गया आई क्रॉस बी के लिए लिखेंगे बी इंटू माइनस के, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास I into two R into B, ये सब स्केलर प्रोडक्ट है, माइनस भी बाहर निकाल दो तो ये हो जाएगा आई क्रॉस के हो जाएगा, ठीक है। अब आई क्रॉस के हो गया तो इसकी क्रॉस प्रोडक्ट क्या मिलेगी, तो इसके लिए हमारे पास एक ट्रिक होता है, दैट इज आई, ये होता है जे और ये होता है के। तो अगर हमको पता है कि अगर हम क्लॉकवाइज मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो पॉजिटिव रिजल्ट आता है, एंटी क्लॉकवाइज मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो निगेटिव रिजल्ट आता है। तो यहाँ पे हमें आई क्रॉस के करना है, तो आई क्रॉस के जाएंगे तो किधर से जाना पड़ेगा, आई क्रॉस के मतलब एंटी क्लॉकवाइज जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमारे पास, तीसरा प्रोडक्ट मिलेगा माइनस जे। तो आई क्रॉस के करेंगे तो क्या मिलने वाला है, माइनस जे। तो ये हो जाएगा minus I into two R into B minus J. तो जो नेट फोर्स उस पर लगेगा वो क्या लगने वाला है, देखो two B I R, two B I R minus minus plus J हो जाएगा, तो ये लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जो नेट मैग्नेटिक फोर्स लगेगा इस पे, इस डायरेक्शन में लगेगा और उसकी मैग्नीट्यूड हो जाएगी टू बी आई आर, ठीक है। अब ये जो टेंशन दोनों वायर में लग रहा है वो अब ये रेस्ट पे रखा गया, रेस्ट पे रखा गया, दैट मीन्स इस पे नेट फोर्स जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो देखो जो अब हमारे पास यहाँ पे ये बन गया है सर्कुलर लूप वो कुछ इस टाइप का बना हुआ है। देखो ऐसा है कुछ कि हमारे पास ये जो है इस पे दो टेंशन लग रहे हैं, एक टेंशन यहाँ से टी लग रहा है और एक टेंशन यहाँ से टी लग रहा है और एक फोर्स इस पे लग रहा है यहाँ से इस डायरेक्शन में, दैट इज एफ। ठीक है, तो हम क्या बोल सकते हैं, since semi circular wire is at rest, wire is at rest, तो हम क्या बोल सकते हैं कि सिग्मा एफ जो होना चाहिए that should be equals to zero होना चाहिए, या सिग्मा एफ वाई बोलोगे तो यहाँ पे minus F minus two T should be equals to zero होना चाहिए। तो टी इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, एफ अपॉन टू आ जाएगा, और एफ की वैल्यू हमने कितनी फाइंड कर रखी है, एफ की वैल्यू फाइंड कर रखी है two B I R, two B I R upon two. तो जो टेंशन आएगा स्ट्रिंग में वो कितना आ जाएगा, बी आई आर के बराबर आ जाएगा, और ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी और ये सॉल्यूशन भी आपका क्लियर हो गया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।